केवल पढ़ने के लिए रंग-रंगीले त्योहार। त्योहार शब्द सुनते या पढ़ते ही मन खुशी और आनंद से भर उठता है। भारत को तो त्योहारों का देश भी कहा जाता है, पर न केवल भारत में बल्कि दुनिया के कोने-कोने में बहुत से त्योहार मनाए जाते हैं। इनमें से कुछ त्योहार ऐसे हैं जो एक दूसरे से बहुत मेल खाते हैं तथा जिनके बारे में हम जानते तक नहीं हैं। तो आइए कुछ ऐसे ही अद्भुत और रंग-रंगीले त्योहारों के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। होली के त्योहार से तो आप सब परिचित हैं। होली रंगों का त्योहार है, पर क्या आप जानते हैं कि जिस तरह हमारे देश भारत में ये त्योहार एक दूसरे पर रंग डालकर मनाया जाता है, उसी तरह अन्य कई देशों में इसी से मिलते-जुलते त्योहार मनाए जाते हैं। शुरुआत करते हैं स्पेन से। स्पेन में लोग एक दूसरे पर टमाटर फेंककर ला टोमाटीना फेस्टिवल मनाते हैं। इसी तरह साउथ कोरिया का मड फेस्टिवल है, जिसमें सभी लोग एक दूसरे पर कीचड़ फेंका करते हैं। इटली में एक दूसरे को संतरे मारकर दी ऑरेंज बैटल फेस्टिवल बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। तो वहीं ऑस्ट्रेलिया में चिचिल का वाटरमेलन फेस्टिवल मनाया जाता है, जिसमें लोग एक दूसरे पर तरबूज फेंकते हैं। है ना कितना अद्भुत और रोमांचक। अब बात करते हैं दीपावली की। दीपावली भारत में मनाया जाने वाला दीपों का त्योहार है, पर अन्य कई देशों में भी इसी तरह के त्योहार जैसे फेस्टिवल ऑफ लाइट्स यानी रोशनी का उत्सव मनाए जाते हैं। फ्रांस के लियोन शहर में प्रतिवर्ष 8 दिसंबर को रोशनी का उत्सव मनाया जाता है। प्राचीन कथा के अनुसार सन 1643 में फ्रांस में भयंकर रूप से प्लेग रोग फैल गया था। तब वहां के लोगों ने मिलकर मदर मेरी से रक्षा करने की प्रार्थना करते हुए पूरे शहर को मोमबत्तियों से रोशन कर दिया था। मदर मैरी की उन पर कृपा हुई और तभी से प्रतिवर्ष इस दिन मदर मैरी का आभार प्रकट किया जाता है। इस दिन सारा शहर रंग बिरंगी रोशनी में नहा जाता है। इसी तरह Berlin, Thailand, Dubai, Canada, Australia आदि देशों में भी ऐसे ही रोशनी के त्योहार मनाए जाते हैं। फेस्टिवल ऑफ लाइट्स की रोशनी में डूबे बाएं से दाएं बर्लिन, दुबई तथा ऑस्ट्रेलिया। बच्चों, त्योहार कोई भी हो, उन्हें मनाने के कारण भले ही अलग-अलग हों, पर ये सभी त्योहार लोगों में आपसी प्रेम और भाईचारे को बढ़ाते हैं तथा हमें मिलजुल कर रहने का संदेश देते हैं।